नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSC and UKPSC Craker में। तो काफ़ी लोगों के जो है एडमिट कार्ड इनवैलिड बता रहे हैं, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से इसका सॉल्यूशन रहने वाला है। तो दो कारण रहेंगे एडमिट कार्ड इनवैलिड के। सबसे पहले जो है सर्वर इशू होने के कारण जो आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पा रहे। तो दूसरा कारण है टेक्निकल इशू हो सकता है, या फिर आपके फॉर्म में कुछ करेक्शन होगा या कुछ एरर होने के कारण से जो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पा रहे हैं। तो आयोग में बात करने के बाद हमें क्या पता चला है वो भी हम आपको बताएंगे। तो आप लोग आयोग को या तो मेल कर सकते हैं या फिर उनको कांटेक्ट करके वहाँ से पता कर सकते हैं कि क्या टेक्निकल प्रॉब्लम रह रही है कि आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए, इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से क्या इशू रहने वाला है।
हेलो।
जी सर ये एडमिट कार्ड रिलीज़ हुए थे ना?
हाँ जी।
जी एडमिट कार्ड अनअवेलेबल आ रहा है।
नहीं अवेलेबल आ रहा है?
हाँ मतलब नहीं शो कर रहा है ना इनवैलिड करके आ रहा है।
फॉर्म भरा था आपने?
जी जी जी।
प्रिंट है आपके पास फॉर्म भरने का?
जी जी एप्लीकेशन है।
सर, आप एक काम कीजिए, एक मेल कर दीजिए हमारे U K P S C helpline at the rate Gmail dot com पर मेल कर दीजिए, उनसे बता दीजिए संबंध में, ठीक है?
जी। तो उसका रिस्पॉन्ड हो जाएगा मतलब मतलब
हाँ, वो भेजेंगे आपको, कुछ ना कुछ आपको मेल करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मनीष मनीष तिवारी।
मनीष। मनीष एक नंबर भी लिख सकते हो, उनसे भी ट्राई कर लेना। मनीष तिवारी।
जी बताइए। जी जी।
कहाँ से हैं आप?
मैं ये हल्द्वानी से।
ठीक है।
जी sir.
Nine four one two nine
जी।
double three five six one.
Okay.